जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त केबी और डेली Current Affairs के एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम 15 सितंबर 2020 से जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न आपकी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं उन सभी प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो आइए सबसे पहले जो कल प्रश्न पूछे गए थे उनके उत्तर हम जान लेते हैं। पहला प्रश्न मैंने आपसे पूछा था कि आईपीएल 2020 के लिए आधिकारिक प्रायोजक यानी कि ऑफिशियल स्पॉन्सरशिप किसे मिला है? तो ये मिला है अनअकैडमी को। ध्यान रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाता है टाइटल स्पॉन्सरशिप के बारे में तब आपका उत्तर होगा ड्रीम इलेवन, लेकिन अगर आपसे पूछा जाता है यहाँ पर ऑफिशियल स्पॉन्सरशिप के बारे में तो आपका उत्तर होगा Unacademy. Cost of living survey 2020 में भारत का सबसे महंगा शहर रहा था मुंबई और ये वैश्विक स्तर पर रहा था 60वें स्थान पे। किस नंबर पर? 60वें स्थान पर ये रहा था और दुनिया का सबसे महंगा शहर रहा है हांगकांग। एनआईआरएफ 2020 की जो रैंकिंग है इसे हमारे मानव संसाधन विकास मंत्रालय यानी कि वर्तमान शिक्षा मंत्रालय के द्वारा जारी किया जाता है और इस वर्ष जो ये रैंकिंग आई थी उसमें आपका आईआईटी मद्रास रहा था पहले स्थान पे और आईआईएससी बेंगलुरु यानी कि Indian Institute of Science Bengaluru यहाँ पर रहा था दूसरे स्थान पर। वर्ल्ड फूड प्राइज 2020 किसको मिला है? तो ये आपका मिला है डॉक्टर रतन लाल को। किसे? डॉक्टर रतन लाल को ये मिला है। और पीएम मोदी द्वारा किस प्रजाति के संरक्षण के लिए दो पहल के लॉन्च की घोषणा की गई? तो एक आपका होगा प्रोजेक्ट पिकॉक यानी कि मोर के संरक्षण के लिए और एक आपका होगा प्रोजेक्ट लायन जो कि आपके शेरों के संरक्षण के लिए होगा। तो कई सारे लोगों ने इन प्रश्नों का सही उत्तर दिया था, लेकिन बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर ड्रीम इलेवन रखा था। तो मैं आपसे बार-बार कहता हूँ कि अगर आप नोट्स नहीं बनाएंगे, चीज़ों को बार-बार रिवाइज नहीं करेंगे तो फिर आप किसी भी एग्जाम में सफल नहीं हो सकते हैं। तो इसीलिए नोट्स बनाइए, चीज़ों को रिवाइज करिए और इस प्रकार के जो प्रश्न हैं उनके ऊपर थोड़ा सा खास ध्यान दीजिए क्योंकि यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाती है। और ये हैं उन लोगों के नाम जिन्होंने कल ऐप के ऊपर क्विज दिया था। संजय कुमार पहले स्थान पर रहे, श्याम प्रताप निषाद, रोहित निषाद, रोहित निषाद, रविंद्र कश्यप, सैफाली आनंद, देवराज मीना, ग्रेटर गॉडनेस और संतोष कुमार। तो इन लोगों के द्वारा सभी प्रश्नों के सही उत्तर दिए गए थे और ये शीर्ष 10 में शामिल है। इस वीडियो की अगर आपको pdf चाहिए तो आप KV GuruJi dot in के ऊपर विजिट कर सकते हैं, वहां से आप pdf को अपने अनुसार डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा KV GuruJi आपको सर्च करना है Telegram के ऊपर और उस ग्रुप में ज्वाइन होकर के आप वहां से भी pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें। आज शाम से हम लोग एनटीपीसी के लिए जो स्पेशल जीके है उसको भी डिस्कस करना शुरू करेंगे और सबसे पहले हम लोग जो ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक हैं उनको डिस्कस करेंगे। तो इसी क्रम में आज शाम की जो वीडियो होगी उसमें हम लोग नोबेल पुरस्कार के बारे में जानेंगे, क्योंकि एनटीपीसी के एग्जाम में पुरस्कारों से या फिर खेलों से प्रश्न काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो चलिए अब पहले प्रश्न से आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। तो हिंदी का हमारे देश में आधिकारिक भाषा के रूप में क्या महत्व है, इसी को चिन्हित करने के लिए यह दिवस प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को मनाया जाता है। अब आपको यहाँ से कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें ध्यान रखनी है, जैसे कि हमारे संविधान के अनुच्छेद 343 में हिंदी को आधिकारिक भाषा का दर्जा दिया गया है। आपको ये ध्यान रखना है कि हमारे देश की राष्ट्रीय भाषा हिंदी नहीं है, यह ऑफिशियल लैंग्वेज है। और उन्नीस सौ उनचास को 14 सितंबर के दिन ही हमारी संविधान सभा के द्वारा इसको आधिकारिक भाषा के रूप में स्वीकार किया गया था। इसीलिए पहली बार 14 सितंबर उन्नीस सौ तिरपन को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया गया था। और इसी प्रकार से होता है आपका विश्व हिंदी दिवस, जो कि प्रत्येक वर्ष 10 जनवरी को मनाया जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, यूएस ओपन 2020 पुरुष एकल टेनिस टूर्नामेंट का खिताब किस खिलाड़ी ने जीत लिया है? तो ये यहाँ पर जीता है डोमिनिक थीम ने। तो इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। और डोमिनिक थीम के बारे में बात करें तो अगर आपने पहले के वीडियो मेरे देखे होंगे तो इनके बारे में आपको काफ़ी बार बता चुका हूं, क्योंकि जब 2018 का फ्रेंच ओपन हुआ था उसमें इनको हरा दिया था राफेल नडाल ने। 2019 का जब फ्रेंच ओपन हुआ तो उसमें भी इन्हें हरा दिया राफेल नडाल ने। और इस वर्ष का जो आपका पहला ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट था यानी कि ऑस्ट्रेलियन ओपन, उसमें भी डोमिनिक थीम हार गए थे। यानी कि तीन ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट में हारने के बाद में फाइनली चौथी बार जाकर के इन्होंने इस टूर्नामेंट को जीत लिया है। तो इस प्रश्न का वैसे ऑप्शन बी करेक्ट होगा। हराया किसको इन्होंने? तो अलेक्जेंडर ज़्वेरेव को इन्होंने दो छः, चार छः, छः चार, छः तीन और सात छः से हरा दिया। यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि पहली बार ऐसा हुआ है कि ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट के फाइनल का जो निर्णय है वह टाई ब्रेक के माध्यम से हुआ। टाई ब्रेक का मतलब क्या है, यहाँ पर आप देखेंगे तो जो शुरुआती दो सेट रहे इसमें डोमिनिक थीम पीछे चल रहे थे, यानी कि यहाँ पर दो छः से पीछे थे, दूसरे में चार छः से पीछे थे। उसके बाद में इन्होंने बढ़त बनाई, छः चार से आगे हुए और फिर छः तीन से आगे हुए। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि दो बार डोमिनिक थीम आगे रहे और दो बार यहाँ पर अलेक्जेंडर ज़्वेरेव आगे रहे। तो फिर यहाँ पर पांचवा हुआ, यानी कि टाई ब्रेक हुआ और उसके बाद में जा करके इसका निर्णय हुआ है। इसके अलावा डोमिनिक थीम ने एक रिकॉर्ड और बना दिया। क्या रिकॉर्ड? कि ये ऐसे पहले खिलाड़ी बन गए हैं कि जिन्होंने दो सेट में पिछड़ने के बाद में, शुरुआती जो दो सेट थे इसमें ये पिछड़ने के बाद में विजेता रहे हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। और एक रिकॉर्ड यहाँ पर ये बना कि 2014 यूएस ओपन के बाद में पहली बार ऐसा हुआ है कि जो हमारे मेल कैटेगरी में बिग थ्री हैं, यानी कि रफाइल नडाल स्पेन के, नोवाक जोकोविच सर्बिया के या फिर रोजर फेडरर स्विट्जरलैंड के, इनके अलावा किसी अन्य ने यह खिताब जीता है। तो कल मैंने आपको बताया था महिला एकल के बारे में, जिसका खिताब जीता है नाओमी ओसाका ने जापान की, और ये आपका है पुरुष एकल का खिताब जिसे जीत लिया है ऑस्ट्रिया के डोमिनिक थीम ने। इन्होंने हराया है अलेक्जेंडर ज़्वेरेव को, और आपको बता रहा है कि ये किस देश के खिलाड़ी हैं। अगला प्रश्न है, वेनिस अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल 2020 में सर्वश्रेष्ठ पटकथा यानी कि बेस्ट स्क्रीन प्ले का पुरस्कार फिल्म डा डिसिपल को मिला है। तो ये हमारे देश की किस भाषा की फिल्म है? तो ये आपके मराठी भाषा की फिल्म है, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। तो 77वें वेनिस फिल्म फेस्टिवल का आयोजन इटली के शहर वेनिस में किया गया और इसी दौरान हमारे यहाँ के जो फिल्म निर्माता हैं चैतन्य तम्हाने, इनके द्वारा एक फिल्म निर्देशित की गई थी जिसका नाम था द डिसिपल, और इसको सर्वश्रेष्ठ पटकथा का पुरस्कार मिला है। इसके अलावा आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है गोल्डन लायन पुरस्कार के बारे में, तो ये मिला है नोमैडलैंड फिल्म को और इसके निर्देशक हैं क्लोज जाओ। वहीं पर silver lion for best director का पुरस्कार मिला है कियोशी कुरोसावा को, वाइफ ऑफ ए स्पाई। इससे पहले मैंने आपको दो फिल्मों के बारे में बताया था, एक का नाम था मुथून जो कि मलयालम भाषा की फिल्म थी, और एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म थी जिसका नाम था सनराइज। तो इसे New York Indian film festival में सम्मानित किया गया था। तो फिल्मों वाले प्रश्न काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, तो आपको इनके बारे में ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, किस राज्य की सरकार ने प्रमुख सरकारी संस्थानों की रक्षा के लिए एक विशेष बल गठित करने की घोषणा की है? तो ये घोषणा की है उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अब ये बल है क्या और इनका काम क्या होगा? दरअसल मामला ये हो गया था कि उत्तर प्रदेश हाई कोर्ट के द्वारा बिजनौर कोर्ट पर एक हमला हुआ था। 2019 में बिजनौर कोर्ट के ऊपर एक हमला हुआ था, वहाँ पे जो हमारे जज थे उनकी भी डेथ हो गई थी और उसके बाद में उत्तर प्रदेश हाई कोर्ट के द्वारा यहाँ पर राज्य सरकार से इसके ऊपर जवाबदेही मांगी गई थी। तो इसी के मद्देनज़र यहाँ पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने जो भी प्रमुख सरकारी संस्थान हैं, जैसे कि हाई कोर्ट, जिला अदालतें, मेट्रो रेल हो गया, हवाई अड्डे हो गए, वित्तीय संस्थान कोई हो गया, शैक्षणिक संस्थान हो गए, या फिर जो भी राज्य में औद्योगिक इकाइयाँ हैं उनकी सुरक्षा के लिए एक विशेष बल गठित किए जाने की घोषणा की गई है। तो पहले चरण में कुल मिलाकर के पाँच बटालियन का यहाँ पर गठन किया जाएगा और इन सभी बटालियन के जो अध्यक्ष होंगे वह एडीजी रैंक के अधिकारी होंगे। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। बात करते हैं उत्तर प्रदेश राज्य की, तो राजधानी इसकी लखनऊ में है। आनंदीबेन पटेल राज्यपाल हैं, जो कि वर्तमान में एमपी राज्य की भी कार्यवाहक राज्यपाल हैं। योगी आदित्यनाथ यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। लोकसभा में 80 सीटें हैं, राज्यसभा में 31, विधानसभा में 403, विधान परिषद में 100 सीटें हैं। यहाँ के मुख्य न्यायाधीश गोविंद माथुर। उच्च न्यायालय आपको मिल जाएगा प्रयागराज, यानी कि पूर्व में इलाहाबाद में। राष्ट्रीय पार्क यहाँ पर मात्र एक है जिसका नाम है दुधवा। टाइगर रिजर्व आपको तीन मिल जाएंगे, अमानगढ़, पीलीभीत और दुधवा। बायोस्फीयर रिजर्व यहाँ पर कोई नहीं है। तो ये जो आप सारे देख रहे हैं ये आपके हैं रामसर साइट। क्या है? रामसर वेटलैंड। तो समसपुर, नवाबगंज, पार्वती अर्गा, समान, इसके अलावा सरसई नवार और आपका है सैंडी। तो इस प्रकार से कुल सात आपको यहाँ पर मिल जाएंगे रामसर वेटलैंड। मंदिर की बात करें तो काशी विश्वनाथ जो कि बारह ज्योतिर्लिंग में भी शामिल है और बांके बिहारी मथुरा का प्रसिद्ध मंदिर है। एलिफेंट रिजर्व आपको एक मिलेगा, उत्तर प्रदेश जिसका नाम है। पावर स्टेशन की बात करें तो अनपरा, खुर्जा, पनकी और सिंगरौली ये आपके थर्मल पावर प्लांट हैं और एक आपको एटॉमिक पावर प्लांट मिलेगा जो कि स्थित है नरौरा में। तो इसका नाम है नरौरा परमाणु ऊर्जा प्लांट। तो इनके बारे में आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, जापान देश के अगले प्रधानमंत्री के रूप में शिंजो आबे का स्थान कौन लेगा? तो यहाँ पर उनका स्थान लेंगे योशिहिदे सुगा। तो इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। तो पिछले मंथ में मैंने आपको ये बताया ही था कि जो जापान के वर्तमान पीएम हैं शिंजो आबे जी, उनकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा खराब रहती है और इसीलिए उन्होंने अपने पद से एक वर्ष पूर्व इस्तीफा दे दिया है और अब उनका स्थान लेंगे योशिहिदे सुगा। तो इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। बात करते हैं यहाँ पर योशिहिदे सुगा की, तो ध्यान रखिएगा वर्तमान में जो जापान में सत्तारूढ़ दल है जिसका नाम है लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी, इसके ये वर्तमान में अध्यक्ष हैं। और पिछले वर्ष जापान में नए युग की शुरुआत हुई थी जिसका नाम था रीवा, और उसी समय सम्राट बने थे नारुहितो। तो अब ऐसा पहली बार होगा कि रीवा युग में एक नए प्रधानमंत्री के द्वारा शपथ लिया जाएगा। जापान की राजधानी आपको टोक्यो में मिलेगी, मुद्रा यहाँ की है एन और संसद की नाम है इसके नेशनल डायट। तो ये आप लोकेशन देख सकते हैं जापान की। अभी कुछ समय पहले मैंने आपको बताया था कि हैसन नाम का एक यहाँ पर साइक्लोन आया था जिससे जापान का क्यूसी आइलैंड प्रभावित हुआ था। तो यहाँ पर क्यूसू है, उसके बाद में सिकोकू है, फिर आपका सबसे महत्वपूर्ण द्वीप आता है जिसका नाम होन्सू है, और होन्सू के ऊपर ही इसको, इसकी आपको राजधानी मिल जाएगी, और यहाँ पर है होकाइडो। तो ये आपको क्रम बिल्कुल याद रखना है, होकाइडो, होन्सू, सिकोकू और क्यूसू। अगला प्रश्न है, अमेजन कंपनी ने डिजिटल सहायक अलेक्सा में आवाज़ देने के लिए किस अभिनेता के साथ में साझेदारी की है? तो जैसे आप हेलो गूगल वाला देखते होंगे, गूगल असिस्टेंट, उसी प्रकार से अमेजन का अलेक्सा है और बहुत सारे फ़ोन में ये इनबिल्ट होकर के आता है। तो अब यहाँ पर आपको अमिताभ बच्चन जी की आवाज़ सुनने को मिलेगी। तो इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। तो इसी के लिए अमिताभ बच्चन के साथ में साझेदारी की है अमेजन कंपनी ने, और इस प्रकार से अमिताभ बच्चन जी भारत के पहले ऐसे सेलिब्रिटी बन गए हैं जो कि एलेक्सा में अपनी आवाज़ देंगे। तो यहाँ पर आप बच्चन जी की आवाज़ में चुटकुले सुन सकते हैं, मौसम की जानकारी ले सकते हैं, शायरी सुन सकते हैं, या फिर अन्य बहुत सारी चीज़ें आपको इस वर्ष के अंत में सुनने को मिलेगी। अमिताभ बच्चन जी के बारे में आपको ये ध्यान रखना है कि आईडीबीआई फर्स्ट बैंक के द्वारा इनको अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। आयुष्मान खुराना की बात करते हैं तो इनके बारे में मैंने अभी आपको बताया ही था कि यूनिसेफ के द्वारा अपने बाल अभियान के लिए इन्हें एडवोकेट जनरल बनाया गया है। साथ ही साथ बजाज आलियांज लाइफ इंश्योरेंस ने भी इन्हें अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। और अजय देवगन ये आपके आरोग्य सेतु के ब्रांड एम्बेसडर हैं। Tuscan grand prix 2020 formula one racing का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? तो पिछला वाला जो था इटालियन में, वो मैंने आपको बताया था कि गलती से जीत गए थे पियरे गैसली, लेकिन एक बार फिर से यूनाइटेड किंगडम के सुपरस्टार खिलाड़ी जिनका नाम है लुइस हैमिल्टन, इन्होंने इस खिताब को जीत लिया है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। लुइस हैमिल्टन की बात करें तो ये आपके ग्रेट ब्रिटेन के खिलाड़ी हैं और इनकी गाड़ी है मर्सिडीज, यानी कि ये मर्सिडीज गाड़ी चलाते हैं। और इस सत्र यानी कि 2020 में यह इनकी छठी जीत है और करियर में इन्होंने अब तक कुल मिलाकर के 90 फार्मूला वन रेस जीते हैं। तो वाल्टेरी बोटास जो कि मर्सिडीज के ही ड्राइवर हैं, फिनलैंड देश से, ये दूसरे स्थान पर रहे। और अलेक्जेंडर एल्बोन जो कि रेडबुल के ड्राइवर हैं और थाईलैंड के खिलाड़ी हैं, ये रहे हैं तीसरे स्थान पर। ये बाकी आपके सामने लिस्ट है। वैसे बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण ये नहीं होता है कि कौन जीता है, लगभग 80% के इसमें विजेता लुइस हैमिल्टन ही होते हैं, लेकिन वह कौन सी गाड़ी चलाते हैं और किस देश के खिलाड़ी हैं इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। अगला प्रश्न है, सितंबर 2020 में किसके द्वारा प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत निर्मित घरों का उद्घाटन किया गया? तो इसका उद्घाटन किया हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी ने। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा।
अब मामला क्या है यहाँ पर, तो आपको पता होगा पीएम आवास योजना के बारे में। दरअसल ये जो योजना थी इसका पहले नाम था इंदिरा आवास योजना, और 1985 में इंदिरा गांधी जी की डेथ के बाद में जब उन्नीस सौ चौरासी में राजीव गांधी जी पीएम बन गए थे तो उन्हीं के द्वारा भारत के सभी लोगों को आवास देने के लिए इस योजना की शुरुआत की गई थी। तो जब 2014 में एनडीए की गवर्नमेंट आई तो इन्होंने 2016 में इसका नाम बदल करके पीएम आवास योजना कर दिया। तो ये आपका शहरी क्षेत्रों के लिए भी है और ये आपका ग्रामीण क्षेत्रों के लिए भी है। और जब इसका नाम बदला गया था तो उस समय ये लक्ष्य रखा गया था कि 2022 तक हम भारत के सभी लोगों को पक्के घर का निर्माण करवा देंगे, यानी कि सभी के पास में घर होगा। तो अभी इसी के दौरान पीएम के द्वारा गृह प्रवेश नाम का एक कार्यक्रम हुआ मध्य प्रदेश में, जिसको संबोधित किया गया और उसी के दौरान यहाँ पर जो भी नए घर बने थे उनका उद्घाटन किया गया। और अभी मैंने आपको कल ही बताया था कि नरेंद्र मोदी जी के द्वारा बिहार में तीन परि जो पेट्रोलियम परियोजनाएं थी उनका शिलान्यास किया गया है। किस राज्य की सरकार ने महिलाओं को ब्याज मुक्त ऋण देने के लिए मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना की घोषणा की है? तो ये घोषणा की है गुजरात राज्य की सरकार ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अब ये योजना है क्या, आइए इसको थोड़ा सा समझते हैं। जाहिर सी बात है कि कोविड नाइन्टीन के कारण जो भी व्यापार हैं या जो भी अन्य प्रकार के इकोनॉमिक एक्टिविटी हैं उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ा है। तो इसीलिए गुजरात राज्य की सरकार ने ये कहा है कि हम लोग यहाँ पर कुल मिलाकर के एक लाख संयुक्त देयता और महिला समूह की स्थापना करेंगे। सामान्य शब्दों में आप ये समझिए कि गुजरात राज्य की सरकार की ये योजना है कि 10-10 महिलाओं के समूह का हम निर्माण करेंगे, कुल मिलाकर के एक लाख, यानी कि कुल 10 लाख महिलाओं का समूह होगा और इन समूह में से प्रत्येक समूह को एक लाख रुपए का ऋण दिया जाएगा जिससे वह कोई व्यवसाय शुरू कर सके। तो इसीलिए यहाँ पर मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना की घोषणा की गई है और इसकी खास बात यह है कि यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई ऋण नहीं देना होगा, यानी कि किसी भी प्रकार का कोई ब्याज यहाँ पर नहीं देना होगा। गुजरात की बात करें तो यहाँ पर सी प्लेन सेवा की शुरुआत हुई है। आशीष भाटिया नए डीजीपी बन गए हैं। औद्योगिक नीति 2020 की घोषणा भी की गई है। मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना की भी घोषणा की गई है। जो आपका निर्यात तैयारी सूचकांक आया था, यानी कि एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स आया था, उसमें गुजरात रहा था पहले स्थान पे। एमपीईडीए के द्वारा यहाँ के पोरबंदर शहर में गुणवत्ता नियंत्रण प्रयोगशाला की स्थापना की जाएगी। नई धरोहर पर्यटन नीति भी अभी घोषित की गई है और आईएनएस विराट का विघटन भी गुजरात राज्य में किया जाएगा। इसके अलावा रेशम प्रसंस्करण केंद्र का भी स्थापना करेगी केवीआईसी यहाँ पर, और टेसर गन का प्रयोग करने वाली भारत की पहली पुलिस बन गई है गुजरात राज्य की पुलिस। यहाँ की राजधानी आपको गांधीनगर में मिल जाएगी। आचार्य देवव्रत राज्यपाल हैं, विजय रूपानी सीएम हैं बीजेपी के। लोकसभा में 26, राज्यसभा में 11, विधानसभा में एक सौ बयासी सीटें हैं। उच्च न्यायालय आपको अहमदाबाद में मिलेगा। मुख्य न्यायाधीश यहाँ के हैं विक्रम नाथ। राष्ट्रीय पार्क यहाँ पर है ब्लैक बक, गिर, बंसदा और कच्छ। द्वारकाधीश और सोमनाथ नाम से दो आपको प्रमुख मंदिर मिलेंगे। आर्द्र भूमि यहाँ पर है नल सरोवर बर्ड सेंचुरी। और इसके अलावा पक्षी विहार की बात करते हैं तो पोरबंदर, नल सरोवर, नलिया ग्रासलैंड, कच्छ रेगिस्तान, थोल झील और खिजड़िया यहाँ के प्रमुख पक्षी विहार हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय विज्ञापन मानक परिषद के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो यहाँ पर सुभाष कामत जी भारतीय विज्ञापन मानक परिषद यानी कि advertising standards council of India के नए अध्यक्ष बन गए हैं। तो इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अब ज़्यादा आपको इसके बारे में ध्यान नहीं रखना है, ध्यान ये रखिएगा सुभाष कामत इसके अध्यक्ष बन गए हैं और एन एस राजन इसके बन गए हैं उपाध्यक्ष। ए एस सी आई की बात करें तो उन्नीस सौ पचासी में स्थापना हुई थी, मुख्यालय इसका है मुंबई के महाराष्ट्र में। बाकी राजीव कुमार जी की बात करते हैं तो ये हमारे नए चुनाव आयुक्त बन गए हैं। के वी कामत जी जो कि न्यू डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष थे, इनके स्थान पे अब मार्कस टायोजो इसके अध्यक्ष बन गए हैं। और भारत सरकार के द्वारा जो कोविड नाइन्टीन के कारण हमारी डिस्ट्रेस में परिसंपत्तियां हैं उनके बारे में रिपोर्ट देने के लिए के वी कामत की अध्यक्षता में एक समिति गठित की गई है। और गिरीश चंद्र मुर्मू जी ये आपके बन गए हैं चौदहवें नंबर के कैग यानी कि controller auditor general of India. Bharat ASEAN मंत्री स्तरीय सम्मेलन में भारत की तरफ से किस केंद्रीय मंत्री ने अध्यक्षता की है? तो यहाँ पर हमारे जो विदेश मंत्री हैं जिनका नाम है सुब्रमण्यम जयशंकर यानी कि एस जयशंकर जी, इन्होंने सह अध्यक्षता की है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। तो ये जो भारत आसियान मंत्री स्तरीय सम्मेलन है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजित किया गया। तो थाईलैंड के विदेश मंत्री, इसके अलावा वहाँ के जो उप प्रधानमंत्री हैं डॉन प्रमोद विनई, इनके साथ मिलकर के सुब्रमण्यम जयशंकर जी के द्वारा सह अध्यक्षता की गई। आसियान समूह के जो 10 देश हैं यानी कि थाईलैंड को लेकर के इन दसों देशों के विदेश मंत्री इसमें शामिल हुए। तो जो Bharat ASEAN plan of action था 2016 से 20 तक का, इसको यहाँ पर रिन्यू किया गया और अब इसे बढ़ा दिया गया है 2021 से लेकर के 25 तक। अब इसमें क्या-क्या प्रोविजन है वह आपके वनडे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। आसियान की बात करते हैं तो इसका नाम है association of South East Asian nation, मुख्यालय आपको मिल जाएगा जकार्ता में और इस वर्ष यानी कि 2020 के लिए इसका अध्यक्ष देश है वियतनाम।
अगला प्रश्न है, रघुवंश प्रसाद सिंह, जिनका हाल ही में निधन हुआ, किस राज, राजनीतिक दल से संबंधित थे? तो ये लालू जी के बहुत ही क्लोज रहे हैं और ये संबंधित थे जनता, राष्ट्रीय जनता दल से। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। ग्यारहवीं, बारहवीं, तेरहवीं, चौदहवीं और पंद्रहवीं पांचों लोकसभा के दौरान ये सांसद चुने गए थे और 2004 से लेकर के 2009 तक मनमोहन जी की सरकार में ये ग्रामीण विकास मंत्री भी रहे थे। तो मनरेगा जो योजना हमारी आई थी 2005 में लोगों को रोजगार देने के लिए, उसमें इनका एक बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान था, यानी कि ये उसके वास्तुकार के रूप में भी जाने जाते हैं। तो ये रहा आज का Current Affairs. कुछ अन्य वन लाइनर भी आइए जान लेते हैं। आईसीआई लैम्बॉर्ड जनरल इंश्योरेंस ने अपने बीमा उत्पादों के लिए एस बैंक के साथ में यहाँ पर समझौता किया है, यानी कि एस बैंक के साथ में मिलकर के अपने बीमा उत्पादों को आईसीआईसीआई लैम्बॉर्ड बेचेगी। इन्फोसिस कंपनी के द्वारा 35 मिलियन डॉलर में गाइड विजन कंपनी, जो कि एक यूरोपियन कंपनी है, इसके अधिग्रहण के लिए समझौता किया गया है। मध्य प्रदेश में एक जिला है जिसका नाम है मुरैना। तो मुरैना जिले में डीआरडीओ के द्वारा एक शोध प्रयोगशाला खोली जाएगी, यानी कि रिसर्च लैब यहाँ पर खोली जाएगी। और अफगान तालिबान के बीच में दोहा में इंट्रा अफगान निगोशिएशंस आयोजित किया गया और इसमें हमारे जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर जी, वह भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से शामिल हुए थे। तो ये कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें थी जिनको हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। अब आज के वीडियो से आपके लिए प्रश्न है, राजीव गांधी किसान न्याय योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई? ओपन स्काई ट्रीटी से बाहर होने वाला देश कौन सा है? द इकाबाग नामक पुस्तक के लेखक कौन है? भारत के द्वारा किस देश में इंडिया नामक वार गेम सेंटर का निर्माण किया गया? और भारतीय नौसेना द्वारा किस नाम से पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट किट का निर्माण किया गया? तो इन प्रश्नों के उत्तर आपको नीचे कमेंट में देने हैं, अगर आप दे सकते हैं। अदरवाइज आप चाहें तो प्रश्नों को ऐसे छोड़ भी सकते हैं, जैसा आपका मन करे वैसा आप करिए। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।